दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लेकर रहा हैं एक ऐसा स्मार्ट फोन जिसकी कीमत है लगभग 13,000 रुपए के आसपास लेकिन जो इसके फीचर्स होने वाले हैं वो लगभग 20,000 रुपए से उपर के फोन के होने वाले हैं मैं यहाँ पर बात करना हूँ रियल्मी की तरफ से आने वाले लैटेस्ट फोन रियल्मी C67 की जो की एक 5G फोन होने के साथ एक बजट स्मार्ट फोन है जहां पर फीचर्स बहुत ज़्यदा माइने रखते हैं तो इस वीडियो के अंदर हम इसे उन्बॉक्स करेंगे इसकी फीचर्स के बारे में जानेंगे और साथ ही जानेंगे कि यह फोन आपको लेना चाहिए या फिर आप थोड़ी सी गलती कर रहे हैं यह फोन मेरे को मिला है DKG मुबाइल की तरफ से तो अगर आप पर्चेस करना शाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्कुप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को अगर आप देखोगे तो रियल्मी का बॉक्स जो रहता है बिल्कुल एकदम वही स्टाइल कर रहता है ट्रडिशनल हिसाब के ताब रियल्मी ने मुझे लगता है काफी टाइम से पाकिंग में कोई चेंज नहीं किया है तो आपको क्या लगता है क्या चेंज होना चाहिए या फिर यलो कलर में आपको काफी अच्छा रखता है इसका बॉक्स ने कमेंट करके बताएगा इस छोटे से बॉक्स में आपको देखने को मिल जाती है काफी सारी इंपॉर्टेंट चीज है जिसमें की सबसे पहले देखने को मिल जाता है यह केस कवर बाकी तो कुछ क्या ह इस चीज को एक्ट्रक्टिव लुक दे रहा है तो कमेंट करके बताएगा कि क्या आप यह यूज करेंगे या फिर अलग से कोई चमक धमक वाला बढ़ी आसा केस कवर लाके लगाओगे फोन को निकाल के साइड में रखें क्योंकि पहले बात करने होगी इसकी असेसरी के ब बताऊं तो 33W का Fast Charger है और फोन में 5000 mAh की बैटरी और इस charger की मदद से अगर आप इसे चार्ज करते हैं तो 29 मिनिट लगबग 30 मिनिट में आप इस फोन को चार्ज कर सकते हैं 50% तक यानि कि 0-50 तक ले जा सकते हो यह एक चीज मेरे को काफी इंट्रस्टिंग लगी है आपको यह प्यारी सी चोटी सी केबल देखने को मिल जाती है तो यह तो रही इसकी ऐसे सरी बाकी एक बार फोन को सेट अप कर लेते हैं फिर आप से डिटेल से बात करते हैं उसके बारे में तो गाइस यह फोन मैंने सेट अप करा लिया है और सबसे पहले बात करते हैं जाक बहुत इंट्रस्टिंग लगी है वो यह है कि कही न कहीं इसका फॉराइजिंग अगर आप देखोगे तो बहुत मिनिमम ही मैं कहूंगा और ऐसे में आपको 120 हर्स मिल गया है यह पॉइंट मुझे काफी इंट्रस्टिंग लगा है साथ इसाथ फुल HD प्लस का रेजलूशन है यह बात भी आपको गौर करने होगी डिस्प्ले का अगर जो व्यू देखूंगा मैं कहीं न कहीं एक्स्पीरिंस देखूंगा वो फुल व्यू वाला रहता है 86.6% का यहाँ पर आपको screen to body ratio मिल जाएगा उपर पंच होल मिल जाता है camera setup बहुत ही प्यारा नजर आ रहा है अगर आप देखोगे तो कहीं न कहीं यहाँ पर borderless display देखने को मिल जाएगी नीचे के तरफ हलके से bezel जरूर है लेकिन कहीं न कहीं अगर आप देखोगे तो जो look आ रहा है वो full view वाला ही आ रहा है अगर हम बात करें यहाँ पर इसके छोटे से camera के बारे में तो यह आपका 8 MP का selfie camera होता है 1080px की video 30 fps पर आप इससे record कर सकते हो quality के बारे में आगे जाकर बात करेंगे लेकिन पहले बात करनी होगी जाकर एक बार इसके side की side में आपको देखने को मिल जाती है दो important चीज़ है सबसे पहले तो आपका side mounted fingerprint scanner रहता है power button के साथ और दूसरा आपका रहता है यहाँ पर यह volume keys रहती है just opposite section में आपको dedicated sim slot दिखने को मिल जाएगा जहाँ पर आप दो sim और एक memory card इस्तेमाल कर सकते हो और अपर section में एक secondary mic मिलता है noise cancellation के लिए निचले इससे में आपको एक पुरानी सी चीज के दर्शन हो जाएंगे वो पुरानी चीज क्या है comment करके जरूर से बताएगा और मैं आपको बता दूँ वो यह है कि यहाँ पर आपको speaker type c और साथी साथ यह एक छोटा सा mic मिलता है जो भूली बिसरी हुई चीजे हैं जो भूले बिसरे हुए features हैं उसमें एक आता है audio jack जो कि आजकल mobile phone से गायब हो गया है लेकिन इसमें इस चीज दे रखी है यह चीज मुझे personally बहुत interesting लगी है तो comment करके बताना कि क्या आप भी इस audio jack को miss करते हो और अगर करते हो तो इस phone के लिए एक like मिलना चाहिए back section अगर आप देखोगे इस phone का काफी बलकी से नजर आ रहा है इसका camera setup मैं सबसे पहले तो इस color की बात कर लेता हूँ इसमें आपको दो color options मिल जाते हैं sunny osis और dark purple और जो हमारे पास आप देख सकते हो है वो है sunny osis real me का badging काफी प्यारी नजर आ रही है आपको dual color इसमें feel होगा नीचे की तरफ आपको हलका सा golden लगेगा अपर section इसका हलका सा आपको green कह सकते हो या फिर आप blue कह सकते हो या जो कहना चाहते हो कह सकते हो बट green थोड़ा से ज़्यादा लग रहा है blue तो नहीं कहना सही होगा green और golden की combination में लग रहा है हलाकि जब आप कुछ इस तरीके से इसे हिलाते हो तो फिर कहीं नहीं color आपको fluctuate होता हुआ दिखाई देगा इस phone में मुझे color तो काफी ठीक ठाक लगा है matte finish है आपका plastic frame है overall phone का look तो अच्छा है लेकिन camera look मुझे मतलब उतरना प्रभावित नहीं कर बाया उसके पीछे reason यह होता है कि बहुत ही बलकी setup है 50 megapixel का main camera है यहाँ पर और साथी 2 megapixel के depth sensor है 1080 pixel की videos आप 30 fps पर record कर सकते हो लेकिन again camera setup थोड़ा सा compromised होता हुआ नजर आए comment करके बताओ यह चीज़ कि Realme UI का support है और साथी साथ यहाँ पर आपको storage मिला है 128 GB का MediaTek Dimensity 6100 यानि की 1600 प्लस प्रोसेसर मिल गया है यह processor Mali G57 के साथ आता है और इसकी rating अगर हम nano review website के साब से आज की तारिक पे देखे तो out of 137 की होती है और एक C grade processor इसे mark किया गया है C grade processor मैं generally prefer करता हूँ उन कामों के लिए जो की professional use से जुड़े हुए होते हैं अगर आपको social media इस्तमाल करना है healthy full key videos record करना है तो वहाँ पर कोई issue नहीं आने वाला लेकिन एक point जो मेरे दिमाग में थोड़ा सा confusing है उसे मैं आगे चलके आपको clear कर दूँग वह यह है कि gaming क्या इसमें smoothly हो पाएगी या नहीं हो पाएगी इस बारे में बात हम लोग अभी फिलाल नहीं करेंगे क्योंकि पहले यहां पर बात करनी होगी यहां पर और भी बहुत सारे features है camera बगर के बारे मैं आपको बता चुका हूँ और बहुत ही अच्छा camera मेरे को लगा है और overall camera को अच्छा लगने में एक बहुत बड़ा रोल होता है इसकी display का और इसकी display भी मुझे काफी interesting लगी है और अगर आप देखोगे तो indoor में अभी फिलाल तो आपको इतना नहीं समझ में आ रहा होगा इस photo को अगर आप देखोगे तो colors बहुत ही प्यारे आ रहे है अगर आप next image पे जाओगे तो यह है 50 megapixel से और अभी यहाँ पर आप zoom को और कितना ज़्यादा कर लो और पिक्सल फाड़के quality आपको देखने को मिल जाती है इस phone में जो कि कहीं न कहीं मुझे बहुत interesting लगी है इस photo को मैंने 50 megapixel से लिया है और अगेन यहाँ पर भी clarity बहुत ज़्यादा है बहुत ही depth में जाकर आप photo को देख सकते हो तो एक छोटा सा phone एक छोटा सा camera कितनी ज़्यादा clarity आपको दे सकता है यह इस realme c67 ने आपको बता है selfie camera again realme के बहुत प्यारे होते है मैं literally recommend करता हूँ कि आप realme में चले जाओ अगर आपको selfie लेनी है क्योंकि कहीं न कहीं originality तो miss होती है लेकिन color contrast बहुत प्यारात है basically असमान इतना नीला नहीं है जितना इस display पर आपको नजर आ रहा है लेकिन color यानि की photo अगर आप देखोगे बहुत अच्छी लग रही है यह देखने में मैं personally बहुत like कर रहा हूँ यहाँ पर इसकी photo को और आप से भी comment करके पूछूँगा कि आपको क्या लगता है इसकी photo के बारे में 8 megapixel का sensor है और अगर आप इसकी zooming quality देखोगे तो बहुत अच्छी नजर आ रही है और बाकी कुछ photo samples आप देखी रहे होंगे comment करके बताएगा कि आपको overall इसकी performance कैसी लगी है अब चलिए बात करते हैं यहाँ पर इसके side mounted fingerprint scanner के बारे में side mounted fingerprint scanner यह रहता है और जैसे ही आप touch कराते हैं एक हलका सा delay आपको मिला है first time, second time try करते हैं कोई delay नहीं है third time try करते हैं कोई delay नहीं है और इसी तरीके से अगर हम करते हैं तो मतलब कोई दिक्कत नहीं आ रहे है इसके open होने में बाकी मुझे तो लगा है कि हलका फुलका delay तो सब में रहता है लेकिन इसमें आपको वह भी देखने को नहीं मिला है काफी fast रहता है जाइरो नहीं होने की वज़े से कहीं नहीं कहीं आपर आपको rise to wake को option नहीं मिला है अगरवाइस fingerprint scanner और face lock बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं चलिए बढ़ते हैं अब इसके final review की देख लिए हैं और अब बात करते है final review की unboxing के बाद कि यह phone मुझे कैसा लगा है realme के साथ कहीं न कहीं जो मेरा obsession रहा है बहुत पुराना रहा है मुझे personally realme phones बहुत ही interesting लगता है इसके पीछे बहुत सारी बजह है फिर वो चाहे look हो कम price हो या फिर कहीं न कहीं इसका camera हो और यह तीनों ही features इस phone में आपको मिल जाते हैं look आप देख सकते हो आपने unboxing में पास है मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बता दिया था और जो features आपको मिले हैं वो बहुत ही advanced level के हैं फिर वो चाहे इसका fast charging 33 watt की fast charging प्रोसेसर हो Dimensity 1600 plus processor फिर वो चाहे इसका 5G होना हो यानि कि एक budget 5G phone भी है realme का तो यह सारी features इसे कहीं न कहीं थोड़ा सा unique बना दे रहता है जो कि real life में बहुत ज़्यादा value करते हैं तो अगर आप इसे करीने चाहते हो तो लिंक सा आपको description box में देखने को मिली जाएंगे लेकिन कहीं न कहीं अगर आपकोई doubt है phone को लेकर तो वो आप हमसे comment करके जरूर पूछ सकते हूं इस phone का competitor आता है redmi में redmi 13c और इस phone के साथ उसका comparison मेंने करा है लिंक वीडियो का link description box में है जाओ देखो बताओ कि कौन सा phone आप prefer करोगे यह या फिर वो comparison जरूर देख लेना लेने से पहले वो सबसे ज़्यादा माइन रखता है तो comment करके बताना यह phone कैसा लगा है कोई doubt है कोई सवाल है वो सब और वीडियो पसंद आगी हो तो like करेगा तब तक लिए नमस्कार दोसो जैहन वंदे मातरम अ कर कर